Hello everyone, welcome once again to my channel. आज के इस ट्यूटोरियल में मैं आपको बताने वाली हूँ homophones, homonyms, homograph and paronyms के बारे में। कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस के पर्पस से EnglishGrammar में ये चारों टॉपिक बेहद ही इंपॉर्टेंट होते हैं, तो आज हम इन्हीं के बारे में वन बाय वन डिटेल में स्टडी करेंगे। आपको वीडियो बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। So let's begin it. So यहाँ पर मैंने फर्स्ट स्लाइड को टू पार्ट में डिवाइड किया है, जिसमें सबसे पहले मैंने लिखा है Homophones और सेकंड नंबर पे लिखा है Homonyms. आइए सबसे पहले Homophones के ही बारे में जानते हैं। Homophones are words that are pronounced the same but are different in spelling and meaning. यानी Homophones ऐसे शब्द होते हैं जिनका समान रूप से उच्चारण किया जाता है, लेकिन उनकी स्पेलिंग और अर्थ में अंतर होता है। आइए जानते हैं इसे हम एग्जाम्पल से। सबसे पहला वर्ड है हमारे पास यहाँ बी ई आर टी एच, जिसे हम प्रोनाउंस करते हैं बर्थ। इसकी मीनिंग होती है स्लीपिंग प्लेस इन ट्रेन, यानी ट्रेन में सोने का स्थान। इसे तो आप जानते ही होंगे। अब हमारे पास अगला वर्ड है बी आई आर टी एच। यहाँ पर भी इसका प्रोनाउंसिएशन सेम है, यानी कि बर्थ। इसकी मीनिंग होती है कमिंग टू लाइफ, यानी जन्म। आइए अब देखते हैं अगला एग्जाम्पल। यहाँ पर हमारे पास एक और वर्ड है जो कि है कैटल। स्पेलिंग है C A double T L E. यहाँ पर कैटल की मीनिंग होती है एनिमल, यानी कि जानवर। अब इसी प्रोनाउंसिएशन के साथ हमारे पास एक और वर्ड है जो कि है के ई डबल टी एल ई। यहाँ पर प्रोनाउंसिएशन सेम होगा लेकिन स्पेलिंग चेंज हो गई है। यहाँ पर कैटल की मीनिंग है वेसल, यानी कि एक प्रकार का बर्तन। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि जब भी कोई दो या दो से अधिक शब्द उच्चारण करने में एक जैसे लगते हैं लेकिन उनकी स्पेलिंग और मीनिंग में अंतर पाया जाता है, तो वे सभी Homophones कहलाते हैं। आई होप आपके समझ में आ गया होगा। अब हम बात करते हैं कि हम Homophones को याद कैसे रखेंगे, हमें कैसे पता चलेगा कि ये Homophones हैं या Homonyms हैं, क्योंकि ऐसे ही बहुत सारे शब्द हमारे पास होते हैं EnglishGrammar में। तो नॉट टू वरी, बहुत सिंपल है। यहाँ पर एक छोटी सी ट्रिक है जो आपको केवल याद रखनी है या फिर आप कहीं अपनी नोटबुक में नोट डाउन कर लीजिए। जी हाँ, आप सभी को मालूम है होमो का मतलब होता है सजातीय, यानी एक समान एक बराबर। और यहाँ पर हम इसी वर्ड से ट्रिक निकालेंगे तो होमो का मतलब हो जाएगा एक जैसा और फोन का मतलब हो जाएगा साउंड, साउंड यानी कि प्रोनाउंसिएशन। तो जब भी कभी शब्दों का उच्चारण एक जैसा होगा तो वहाँ पर वे Homophones कहलाएंगे। तो इस छोटी सी ट्रिक के साथ आप Homophones को याद रख सकते हैं। बाकी डिटेल में इसकी स्टडी करना ज़रूरी है। आइए सेकंड नंबर पे अब बात करते हैं Homonyms की। Homonyms are words that sound are same but are different in meaning. Their spelling can be same also. यानी Homonyms ऐसे शब्द होते हैं जिनकी ध्वनि, ध्वनि यानी कि उच्चारण एक जैसा होता है, लेकिन उनके अर्थ में अंतर होता है। साथ ही साथ इनकी स्पेलिंग भी एक जैसी हो सकती है। देखते हैं एग्जाम्पल। सबसे पहला वर्ड है बुक, स्पेलिंग है बी डबल ओ के। यहाँ पर बुक की मीनिंग है समथिंग टू रीड, यानी किताब जिसे पढ़ा जाता है। अब इसी वर्ड से मिलता जुलता वर्ड हमारे पास है फिर से बुक, जिसकी स्पेलिंग भी बी डबल ओ के ही है। यहाँ पर बुक की मीनिंग है the act of making a reservation, यानी जब हमें किसी बस में या ट्रेन में ट्रैवल करना होता है तो उसके लिए हमें टिकट या रिजर्वेशन यानी आरक्षण कराना होता है। तो आरक्षण या टिकट कटाने के इस कार्य को ही हम कहते हैं बुकिंग यानी बुक करना। I hope आपके समझ में आ गया होगा। तो देखा आपने, दिए गए ये दोनों ही words दिखने में भी एक जैसे हैं, यानी इनकी स्पेलिंग भी सेम है और इनका प्रोनाउंसिएशन यानी साउंड भी सेम है, बट इनकी मीनिंग में डिफरेंस है। आइए Homonyms का अगला एग्जाम्पल देखते हैं। काइंड, के I N D. यहाँ पर काइंड वर्ड की मीनिंग होती है अ टाइप ऑफ समथिंग, यानी किसी चीज का प्रकार। अब सेम वर्ड सेम प्रोनाउंसिएशन के साथ फिर से हमारे पास वर्ड है काइंड, लेकिन यहाँ पर इस काइंड की मीनिंग हो जाएगी केयरिंग, यानी कि दयालु। इस प्रकार यहाँ पर कहा जा सकता है कि जब भी दो या दो से अधिक शब्द उच्चारण में एक जैसे होते हैं, यानी उनका प्रोनाउंसिएशन सेम होता है, साथ ही साथ उनकी स्पेलिंग भी सेम होती है, लेकिन उनकी मीनिंग में अंतर पाया जाता है, तो वे सभी शब्द Homonyms कहलाते हैं। चलिए अब बात करते हैं Homonyms के लिए ट्रिक की। यहाँ पर Homonyms की ट्रिक Homonyms के नेम में ही छुपी हुई है। जैसा कि मैंने अभी बताया, होमो का मतलब होता है सजातीय, यानी एक समान एक बराबर, और उसके बाद ओनिम का यहाँ पर जो मतलब लगाया गया है वो नेम से लगाया गया है, यानी लिखा जाने वाला नेम विद स्पेलिंग। इसका मतलब जब भी किन्हीं words में स्पेलिंग सेम होगी तो वे Homonyms कहलाएंगे।
आई होप आपके समझ में आ गया होगा। फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने Homophones और Homonyms के बीच में अंतर बताने का प्रयास किया है। आशा करती हूँ आप सभी के समझ में ज़रूर आया होगा। चलिए, यहाँ पर फिर से मैंने सेकंड स्लाइड में टू डिवीज़न किए हैं, जिसमें फर्स्ट में मैंने लिखा है Homograph और सेकंड डिवीज़न में मैंने लिख दिया है Paronyms। आइए बात करते हैं अब Homograph की। आइए सबसे पहले देख लेते हैं Homograph की definition. Homograph are words that are spelled same but are different in pronunciation and meanings. यानी कि Homograph ऐसे शब्द होते हैं जिनकी स्पेलिंग्स एक जैसी होती हैं, लेकिन उनके उच्चारण और अर्थ में अंतर पाया जाता है। चलिए Homograph को एग्जाम्पल से समझते हैं। देखते हैं सबसे पहला वर्ड जिसकी स्पेलिंग है LEAD। यहाँ पर इसे लेड प्रोनाउंस किया जाएगा क्योंकि इसकी मीनिंग है ग्रेफाइट कार्बन, जो एक मिनरल यानी खनिज होता है। अब देखेंगे अगला वर्ड। यहाँ पर अगला वर्ड भी सेम ही है, यानी स्पेलिंग सेम है LEAD, जिसकी मीनिंग है टू कंडक्ट, लेकिन यहाँ पर LEAD को हम प्रोनाउंस करेंगे लीड, क्योंकि यहाँ पर लीड प्रोनाउंसिएशन के साथ इस वर्ड की जो मीनिंग दी गई है वो है टू कंडक्ट, जिसका हिंदी मतलब होता है किसी कार्य का संचालन करना या फिर किसी कार्य का नेतृत्व करना। वैसे लीड प्रोनाउंसिएशन के साथ इसके कई अर्थ होते हैं, तो यहाँ पर आपको ध्यान देना है। आई होप फ्रेंड्स यहाँ तक आपको समझ में आ रहा होगा। चलिए Homograph को समझने के लिए देखते हैं अगला एग्जाम्पल। हमारे पास अगला वर्ड है BOW। यहाँ पर इसे हम प्रोनाउंस करेंगे बो, क्योंकि इसकी मीनिंग है a weapon of shooting arrow, यानी तीर को चलाने वाला शस्त्र, जिसे हम हिंदी में बोलते हैं धनुष। अगला वर्ड है BOW same spelling के साथ। यहाँ पर इसकी जो मीनिंग है वो है to bend your head as a sign of respect, यानी जब हमें किसी को रिस्पेक्ट देनी होती है तो हम उसके सामने अपना सर थोड़ा सा झुका देते हैं, जिसे हम बोलते हैं सिर झुकाना, और इसीलिए इस वर्ड को यहाँ पर बॉ प्रोनाउंस किया जाएगा। फ्रेंड्स, यहाँ पर इन दोनों words के प्रोनाउंसिएशन में एक छोटी सी ध्वनि यानी साउंड का अंतर पाया जाता है। यानी जब हम पहले वाले वर्ड को प्रोनाउंस करेंगे तो इसे बोलेंगे बो, और जब दूसरे वाले वर्ड को प्रोनाउंस करेंगे तो इसे हम बोलेंगे बॉ। इस प्रकार हम यहाँ पर कह सकते हैं कि ऐसे दो या दो से अधिक शब्द जिनकी स्पेलिंग एक जैसी होती है लेकिन उनकी मीनिंग यहाँ तक कि उनके प्रोनाउंसिएशन में भी अंतर पाया जाता है, तो वे Homograph कहलाते हैं।
आई होप फ्रेंड्स यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अब हम बात करते हैं छोटी सी ट्रिक की, जिसकी मदद से हम कहीं पर भी Homograph को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। जैसा कि पहले भी मैंने बताया है, होमो का मतलब होता है सजातीय और यहाँ पर ग्राफ का मतलब है राइटिंग से, यानी लिखने से। और जब हम लिखने की बात कर रहे हैं तो इसका मतलब हम बात कर रहे हैं स्पेलिंग की। तो स्पेलिंग तो यहाँ पर सेम होती ही है। एक छोटी सी बात आपको और ऐड करनी है, वो ये कि जब किन्हीं words की स्पेलिंग सेम हो लेकिन उनका प्रोनाउंसिएशन अलग-अलग हो तो वे words डेफिनेटली Homograph ही कहलाएंगे। चलिए अब बात करते हैं इस सेकेंड स्लाइड के सेकेंड पार्ट में Paronyms की। Paronyms are words which are derived from the same root word. These words differ slightly in form and in meaning a lot. यानी Paronyms ऐसे शब्द होते हैं जो एक ही मूल शब्द से उत्पन्न होते हैं या बने होते हैं। भले ही Paronyms रूट वर्ड के साथ स्टार्ट होते हैं, लेकिन इनके फॉर्मेशन में थोड़ा सा अंतर पाया जाता है और इनका अर्थ बहुत ज़्यादा अलग होता है। तो आइए इसे हम एग्जाम्पल से समझते हैं। पहला वर्ड देखिए, बिसाइड्स, जिसकी स्पेलिंग है B E S I D E S। यहाँ पर बिसाइड्स का मतलब होता है इन एडिशन, यानी के अतिरिक्त या के अलावा। अब है दूसरा वर्ड बिसाइड, यहाँ पर इसकी स्पेलिंग है B E S I D E। यहाँ पर बिसाइड के लास्ट में एस नहीं लगाया गया है, इसका मतलब यह है कि ये सेकेंड वर्ड रूट वर्ड से बना है। यहाँ पर इसकी मीनिंग है बाय द साइड, यानी बगल में या साथ में। आइए Paronyms को एक और examples के साथ समझते हैं। तो अगला वर्ड है इंडस्ट्रियस। यहाँ पर इसकी स्पेलिंग है I N D U S T R I O U S, industrious, जिसकी मीनिंग होती है लेबोरियस, यानी मेहनती। अब इसी इंडस रूट वर्ड के साथ हमने दूसरा वर्ड बनाया है इंडस्ट्रियल, जिसकी स्पेलिंग है I N D U S T R I A L। यहाँ पर इंडस्ट्रियल की मीनिंग हो जाती है रिलेटिंग टू इंडस्ट्री, यानी किन्हीं उद्योग धंधों से संबंधित, अर्थात औद्योगिक। अब हम बात करते हैं Paronyms की ट्रिक की। Paronyms को बहुत ही आसानी से पहचाना जा सकता है क्योंकि ये रूट वर्ड के साथ स्टार्ट होते हैं। यानी किसी भी words के फर्स्ट हाफ पार्ट में यदि समानता पाई जाती है, जैसे इंडस्ट्रियस और इंडस्ट्रियल में इंडस कॉमन वर्ड है, तो यही आपका रूट वर्ड कहलाएगा और उस रूट वर्ड के साथ कंप्लीट वर्ड को हम पैरोनिम कहेंगे। आशा करती हूँ आपको समझ में आया होगा।
आई होप फ्रेंड्स आप सभी को Homophones, Homonyms, Homograph और Paronyms के ये चारों कॉन्सेप्ट ज़रूर समझ में आ गए होंगे। मैंने इस single video में इन चारों ही टॉपिक को समझाने का प्रयास किया है। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और जल्दी से मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए स्टडी करते रहिए, मुस्कुराते रहिए and thanks for watching. Bye bye.